नमस्कार, आप सभी पशुपालक भाइयों को आपका अपना यूट्यूब चैनल pashupalan jankari में स्वागत है। पशुपालक भाई, हम सब जानते हैं पशु जब गाभिन होता है तब उसको हम बहुत ज़्यादा केयर लेना पड़ता है। और हम पशुपालक भाई उस गाभिन पशु का बहुत ज़्यादा केयर लेते हैं क्योंकि उसके पेट में बच्चा है और डिलीवरी के बाद वो हमें दूध देगा और वो दूध बेच के पैसा कमाएंगे जो घर के इनकम में बहुत काम आ जाएगा। तो इस वजह से हम गाभिन पशु को बहुत सेवा करते हैं, उसका बहुत ध्यान रखते हैं, उसको हम बैलेंस डाइट देते हैं और अच्छा कंपनी का मिनरल मिक्सर में सब है, macro mineral, micro mineral, trace minerals जितना होना चाहिए वो सब कुछ है। तो वहीं अच्छा कंपनी का मिनरल मिक्सर भी खिलाते हैं और पशु को बैलेंस डाइट खिलाते हैं। और हम कोशिश करते हैं पशु को एक्स्ट्रा कैल्शियम देने के लिए। तो जब हम फील्ड में जाते हैं तो पशुपालक भाई ज़्यादातर यही क्वेश्चन करता है कि डॉक्टर साहब गाभिन पशु को ब्याने से पहले हम उसको एक्स्ट्रा कैल्शियम खिलाएं या ना खिलाएं, क्योंकि बहुत सारे डॉक्टर साहब ऐसे बोलते हैं कि ब्याने से पहले पशु को एक्स्ट्रा कैल्शियम ना दे, और बहुत सारे डॉक्टर साहब बोलते हैं कि पशु को जो है पूरा साल जो है पूरा सीज़न में गाभिन में या तो जब वो बच्चा देता है उसके बाद भी जो है उसको एक्स्ट्रा कैल्शियम देना चाहिए। तो पशुपालक भाई कंफ्यूज होता है। तो पशुपालक भाई हमें यही रिक्वेस्ट करता है कि आप इसके ऊपर जो है एक साइंटिफिक कारण, हम कब पशु को जो है एक्स्ट्रा कैल्शियम खिलाए और डिलीवरी के कितना दिन पहले हम उसको एक्स्ट्रा कैल्शियम बंद कर दें और कब खिलाना चालू करें, ये साइंटिफिक कारण होना चाहिए। वो साइंटिफिक कारण हमें समझाए। तो पशुपालक भाई, मैं करीब उनतीस साल से इस वेटनरी प्रैक्टिस में हूँ। मैं बड़े-बड़े कमर्शियल डेयरी फार्म में करीब बाईस साल था, जहाँ पे हम लोग टीएमआर Feeding करते थे पशु को। और अभी मैं फ़िलहाल ये एबीएस सीमेन स्टेशन में स्टाफ वेटनरियन हूँ। जब हम कमर्शियल डेयरी फार्म पे थे वहाँ पे हमारा ज़्यादातर गाय चालीस लीटर के ऊपर दूध देता था और कम से कम दस हज़ार से ऊपर हमारा पास गाय होता था। और वो सब गाय पशु को जो है हम लोग टीएमआर Feeding करते हैं। टीएमआर मतलब टोटल मिक्स रेशन, जिसमें हरा चारा, ये आपका सूखा चारा, साइलेज, कॉन्सेंट्रेट फीड और जितना भी सप्लीमेंट्स होता है, मिनरल हो, वो सब मिला के एक हमारा फार्मूला होता है, उसी में मिला के हम सब पशु को जो है खिलाते हैं। तो ये मिनरल मिक्सर जो है हम पूरा साल हम पशु को जो है खिलाते हैं, क्योंकि टीएमआर में वो मिनरल मिक्सर मिक्स होता है और वहीं जो है आपका जो से टीएमआर फीड है वो आपका प्रेग्नेंट एनिमल, बच्चा, मिल्किंग एनिमल सबको हम लोग खिलाते हैं।
तो आज मैं आपको यही बताऊंगा कि ये गाभिन पशुओं को डिलीवरी से कितना दिन पहले हमें जो है उसको ये कैल्शियम बंद करना चाहिए, अब कब चालू करना चाहिए। तो हम सबको पता है ये गाय जो है इसका जो है गेस्टेशन पीरियड 280 दिन होता है और भैंस का जो है 10 महीना 300 दिन होता है। तो पशुपालक भाई को हमारा यही विनती है, जब आपका पशु ये प्रेग्नेंट रहता है तो पशु को आप कोशिश करिएगा कि ये लास्ट जो सा दो महीना है, मतलब सात महीने के बाद गाय में और भैंस में आठ महीना जब कंप्लीट होता है तो वो दो महीना मतलब साठ दिन पशु का दूध लेना बंद कर दे, मतलब उसका मिल्किंग करना बंद कर दे। ड्राई पीरियड बोलते हैं आप पशु का डिलीवरी के साठ दिन पहले पहले साठ दिन जो है वो आप उसका छोड़ दे, उसको जो है आप ड्राई पीरियड जो है छोड़ दे उसका। उसी टाइम आपका उस पशु को जो है बहुत ज़्यादा केयर लेना है, देखभाल करना है, क्योंकि साठ दिन बाद आपका पशु डिलीवरी देगा। डिलीवरी के बाद वो मिल्किंग में जाएगा। जब मिल्किंग में जाएगा तो उसका शरीर से है जो है बहुत सारे मिनरल्स जैसे कैल्शियम जो है वो सब निकल जाएगा। तो उसका भरपाई जो है हम ये साठ दिन पहले उसका शरीर में स्टोर करना चाहिए। तो पशु को अगर ड्राई पीरियड आप छोड़ देंगे, दूध नहीं लेंगे, तो अगला ब्यात में आपको ज़्यादा से ज़्यादा दूध मिलेगा। तो ऐसी ड्राई पीरियड में आप पशु को बैलेंस डाइट बना के खिलाएं और उसको अच्छा कंपनी का मिनरल मिक्सर दें। एक चीज़ मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, गाभिन का पूरा समय मतलब ये 280 दिन या तो भैंस में 300 दिन आप मिनरल मिक्सर उसको दें, लेकिन जो एक्स्ट्रा कैल्शियम जो हम लिक्विड फॉर्म में या तो बोलस फॉर्म में या तो इंजेक्शन फॉर्म में या तो हम आईवी लगाते हैं, वो सब डिलीवरी का पंद्रह दिन पहले बंद कर दे। पंद्रह दिन पहले बंद करना है और जिस दिन डिलीवरी का डेट है, जिस दिन डिलीवरी होगा उसका 24 घंटे से पहले फिर आप दोबारा वो एक्स्ट्रा जो सा कैल्शियम आप देते हैं वो चालू कर दे। यही कारण है, मतलब पूरा गाभिन पीरियड में आप पशु को मिनरल मिक्सर दे सकते हैं। खाली ये डिलीवरी का पंद्रह दिन पहले से लेके डिलीवरी का 24 घंटे तक, मतलब ये 14 दिन आप एक्स्ट्रा कैल्शियम ना दे, बाकी पूरा गाभिन पीरियड में आप उसको एक्स्ट्रा कैल्शियम दे सकते हैं। ये जो सा डिलीवरी का पंद्रह दिन पहले उसका एक्स्ट्रा कैल्शियम क्यों बंद करना है और डिलीवरी का 24 घंटा पहले फिर दोबारा क्यों आपका ये एक्स्ट्रा कैल्शियम चालू करना है, इसका साइंटिफिक रीज़न है। इसका साइंटिफिक रीज़न ये है कि हम जब डिलीवरी का पंद्रह दिन पहले ये एक्स्ट्रा कैल्शियम बंद करते हैं, इसका मतलब है जो कैल्शियम उसका बोन में है, उसका हड्डी में है, वो पशु को ये उसका बोन को जो है उस हिसाब से आदत डालना चाहिए, मोबिलाइज करना चाहिए कि जब डिलीवरी होगा उसके बाद बोन में जो कैल्शियम है वो ब्लड में जाना चाहिए, मोबिलाइज होना चाहिए, क्योंकि बोन में जो आपका कैल्शियम है वो स्टोर कैल्शियम है, वो ब्लड में जाना चाहिए और ब्लड से वो फिर जो है दूध में जाएगा। तो यही कारण है कि ये चौदह दिन डिलीवरी का पंद्रह दिन पहले लेके ये चौबीस घंटा पहले तक ये जो सा चौदह दिन है, वो चौदह दिन में उस पशु का शरीर में वो जो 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 सबका कैल्शियम बोन में है वो मोबिलाइजेशन उसका स्टार्ट करना होता है। इसी वजह से ये चौदह दिन हम उसको एक्स्ट्रा कैल्शियम जो है नहीं देते हैं और जिस दिन डिलीवरी होगा उसे चौबीस घंटा पहले दोबारा हम जो है कैल्शियम चालू करते हैं। यही रीज़न है। तो पशुपालक भाई को यही जो सा साइंस है, साइंस को आपको समझना पड़ेगा।
पशुओं को जो हरा चारा, सूखा चारा या कॉन्सेंट्रेट फ़ीड खिलाते हैं, वहाँ से पशु को कैल्शियम मिलता है। इसके अलावा मिनरल मिक्सचर हम देते हैं, वहाँ से भी पशु का शरीर में वो कैल्शियम जाता है। इसके अलावा जो हम अतिरिक्त कैल्शियम वो लिक्विड फॉर्म पे या बोलस फॉर्म पे या इंजेक्टेबल फॉर्म पे पशु को शरीर में देते हैं, वो जाके पशु का बोन में जमा होता है और वहाँ से वो मोबिलाइज होके ब्लड में आता है और ब्लड से फिर वो जिस पार्ट में उसको ज़रूरत पड़ता है वहाँ पे चले जाता है। जैसे मिल्किंग एनिमल है, मिल्किंग एनिमल में वो दूध में वो कैल्शियम का ज़रूरत पड़ता है तो ब्लड से फिर मिल्क में आता है। ये हमको जानना पड़ेगा कि पशु का शरीर का किसी भी पार्ट में, चाहे बोन में चाहे किसी भी पार्ट में, ये कैल्शियम का प्रोडक्शन नहीं होता है। मतलब कैल्शियम पशु के शरीर में अपने आप प्रोडक्शन नहीं होता है। ये कैल्शियम पशु को जितना भी रिक्वायरमेंट है वो बाहर से हमें उसको खिलाना या पिलाना या तो फिर इंजेक्टेबल फॉर्म में उसको देना पड़ता है। और अगर पशु के शरीर में कैल्शियम का रिक्वायरमेंट ज़्यादा है और हम बाहर से नहीं दे पा रहे हैं तो पशु हाइपोकैल्सीमिया में चला जाता है।
फील्ड में अक्सर ये देखा जाता है जो ज़्यादा दूध देने वाला पशु है वो डिलीवरी के तुरंत बाद जब वो मिल्किंग में आता है तब उसको जो है मिल्क फीवर होता है। मिल्क फीवर मतलब उसका ब्लड में जितना कैल्शियम होना चाहिए वो कैल्शियम का मात्रा कम है। इसका मतलब जो उसका बोन में जो स्टोर कैल्शियम था वो किसी भी कारणवशतः ब्लड में वो शिफ्टिंग नहीं हुआ है। हमें ये जानना पड़ेगा कि वो पशुपालक जो मैंने अभी बताया कि डिलीवरी का पंद्रह दिन पहले उसने शायद वो एक्स्ट्रा कैल्शियम दिया होगा, कंटिन्यू रखा होगा। तो इस वजह से उस पशु को उनसे उसका शिफ्टिंग होना था कैल्शियम ब्लड में, वो नहीं हुआ है। तो यही कारण हो सकता है, तभी जाके इस पशु को मिल्क फीवर हुआ है। और वो मिल्क फीवर होने से उसको बाहर से फिर ये कैल्शियम का ये इंजेक्शन या तो फिर ओरली उसको देना पड़ता है, या तो फिर कैलबोरल या तो माइफेक्स को आईवी देना पड़ता है। तो पशुपालक भाई, हमको ये पहले जानकारी होना चाहिए ये कैल्शियम क्या चीज़ है। ये कैल्शियम एक मिनरल मतलब एक रासायनिक खनिज तत्व है। और ये कैल्शियम का काम क्या है? ये कैल्शियम पशु का जो सा दांत है और जितना भी बोन है, शरीर में हड्डी है, उसको बनाने में मदद करता है और उसको बनाए रखने में मदद करता है। और कहीं पे अगर चोट लगता है पशु को तो वहाँ से जब खून निकलता है तो वो खून को जमाव करने के लिए, जिसको हम ब्लड क्लोटिंग बोलते हैं, उसमें ये कैल्शियम मदद करता है। तो ये जो सा कैल्शियम है पशु के शरीर में वो ज़्यादा मात्रा में वो हड्डियों में रहता है और इसको हम स्टोर कैल्शियम बोलते हैं। और जब ज़रूरत पड़ता है वो हड्डियों से ये स्टोर कैल्शियम पशु के ब्लड में वो मोबिलाइज होता है। शरीर का ज़्यादातर कैल्शियम ये बिना इलेक्ट्रिक चार्ज के रहते हैं। कैल्शियम शरीर के इलेक्ट्रोलाइट्स में से एक है। ये ऐसा मिनरल है जिन्हें शरीर के फ्लूइड जैसे ब्लड में मिलाए जाने पर वो इलेक्ट्रिकल चार्ज पैदा करता है। ब्लड में पाए जाने वाला ये 40 परसेंट कैल्शियम ब्लड में जो प्रोटीन है जिसको हम एल्बुमिन बोलते हैं, वो एल्बुमिन के साथ ये चिपका होता है। ये रक्त कोशिकाओं के लिए ये एल्बुमिन से चिपका हुआ ये कैल्शियम, जिसको हम जमा कैल्शियम या स्टोर कैल्शियम बोलते हैं, ये शरीर का इसका कोई खास काम नहीं होता है। पशुओं के शरीर के कार्यों में ये फ्री कैल्शियम ज़रूरत होता है। फ्री कैल्शियम में ये इलेक्ट्रिकल चार्ज होता है। पशुओं में साल में एक बार ब्लड टेस्ट यानी खून का जांच करना चाहिए। खून में कैल्शियम का जो मात्रा है वो गाय या भैंस में ये 9 से 12 मिलीग्राम पर डीएल होता है।
तो जब हम पशु का ब्लड टेस्ट करते हैं, खून का जांच करते हैं, तो उसमें कैल्शियम लेवल के अलावा उसमें टोटल प्रोटीन का मात्रा कितना है, उसका एल्बुमिन का मात्रा कितना है, और किडनी जो है सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं, मतलब उसमें क्रिएटिनिन का लेवल सही मात्रा में है या नहीं, उसमें मैग्नीशियम का लेवल कितना है, उसमें फास्फोरस का लेवल कितना है, और उसमें विटामिन डी का लेवल कितना है, और पैराथायरॉयड हार्मोन का भी लेवल कितना है। क्योंकि ब्लड में कैल्शियम का लेवल थोड़ा सा कम हो सकता है, इसके वजह से पशुओं में कोई प्रॉब्लम या बीमारी नहीं होता है। अगर कैल्शियम का लेवल लंबे समय तक कम रहता है तो पशुओं की स्किन में मतलब त्वचा में सूखापन, त्वचा की बाल रूखा होता है और हूप मतलब नाखून कमज़ोर होता है। पशु के कमर और चारों पैरों में झुनझुनी, मासल क्रैम्प, मांसपेशियों में दर्द, गले की मांसपेशियों में ऐंठन मतलब सांस लेने में तकलीफ होगा, और बाकी सारे मांसपेशियों में भी ऐंठन जिसको हम टिटानी बोलते हैं, ये होने का चांस होता है। इसके वजह से पशु का हार्ट बीट भी बढ़ जाता है। पशु के ब्लड में अगर कैल्शियम का मात्रा कम होता है तो उसको हम हाइपोकैल्सीमिया बोलते हैं। हाइपोकैल्सीमिया की वजह से प्रॉब्लम तब होता है जब फ्री कैल्शियम शरीर में कम होता है। हाइपोकैल्सीमिया तब होता है जब बहुत सारा कैल्शियम निकल जाता है। ये कैल्शियम दुधारू पशुओं में दूध से निकल जाता है और उसका अगर किडनी सही तरीके से काम नहीं करता है तो वो यूरिन से निकल जाता है। और जब जो हड्डी में जो स्टोर कैल्शियम है वो अगर खून में अगर वो मोबिलाइज नहीं होता है, खून में अगर नहीं आता है, तब जो है ये हाइपोकैल्सीमिया का प्रॉब्लम दिखाई देता है। ये हाइपोकैल्सीमिया क्यों होता है? पशुओं में पैराथायरॉयड हार्मोन का लेवल कम होना, जन्म के समय पशुओं में पैराथायरॉयड ग्लैंड मौजूद नहीं होना, पशुओं के ब्लड में मैग्नीशियम लेवल कम होना जिसको हम हाइपोमैग्नीसीमिया बोलते हैं, विटामिन डी की कमी होना। ये विटामिन डी पशु अगर सूरज की रोशनी पर्याप्त मात्रा में लेता है तो उसका शरीर में विटामिन डी का प्रोडक्शन सही रहता है।
और किडनी अगर ठीक से काम नहीं करेगा तो पशुपालक भाई को हम यही सलाह देंगे कि आप पशु को पूरा गेस्टेशन पीरियड में उसको आप एक्स्ट्रा कैल्शियम दीजिए, लेकिन डिलीवरी का पंद्रह दिन पहले उसका एक्स्ट्रा कैल्शियम जो आप बोलास इंजेक्शन या तो पाउडर फॉर्म पे देते हैं या लिक्विड फॉर्म में देते हैं, उसको आप रोक दीजिए और डिलीवरी का 24 घंटा पहले फिर उसको दोबारा चालू कीजिए। आप अगर ये प्रैक्टिस अगर करेंगे, ये साइंटिफिक तरीका है, तभी आपका पशु में कोई कैल्शियम का शॉर्टेज नहीं होगा और आपको पर्याप्त मात्रा में दूध मिलेगा।
धन्यवाद।